जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं CISF head constable ministerial and ASI steno. इसके अलावा दोस्तों ट्रेड्समैन एंड ड्राइवर सभी भर्ती के एग्जाम रिजल्ट के बारे में। आप सभी को पता है कि इसका एग्जाम जो है 30-31 अक्टूबर को कंडक्ट हुआ था और आंसर की आपका 3 नवंबर 2023 को रिलीज किया गया था। तो अब जितने भी कैंडिडेट है सभी कैंडिडेट को इसके रिजल्ट का इंतजार है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे रिजल्ट डेट के बारे में कि रिजल्ट आपका जो है कब रिलीज होगा। और आप सभी को बता दें head constable ministerial and ASI steno का जो है रिजल्ट के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो जितने भी कैंडिडेट इसका एग्जाम दिए हैं, अगर आपका स्कोर अच्छा है यानी कि कट ऑफ के अकॉर्डिंग है, तो आप सभी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों रिजल्ट आने के बाद जो है आपको ज़्यादा समय नहीं मिलने वाला है टाइपिंग टेस्ट के लिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ट्रेड्समैन की बात करें तो रिजल्ट के बाद जो है ट्रेड्समैन वाले कैंडिडेट का मेडिकल टेस्ट आपका होने वाला है, क्योंकि इसमें आपका पीईटी, पीएसटी, डॉक्यूमेंटेशन और आपका जो ट्रेड टेस्ट था वह ऑलरेडी कंडक्ट हो गया है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि रिजल्ट आपका कब आएगा। तो देखिए दोस्तों रिजल्ट डेट की बात करें तो ये तीनों भर्ती का रिजल्ट जो है एक साथ ही आपका रिलीज होने वाला है, क्योंकि एग्जाम भी आपका एक साथ ही कंडक्ट हुआ है। इसके अलावा दोस्तों इसका आंसर की भी एक साथ ही रिलीज हुआ है और रिजल्ट भी आपका एक साथ ही आने वाला है। तो देखिए दोस्तों रिजल्ट डेट की बात करें तो रिजल्ट आपका जो है दिसंबर मंथ में आने वाला है। आप सभी को बता दें दिसंबर के जो है सेकेंड वीक तक, सेकेंड वीक तक जो है आपको रिजल्ट इसका देखने को मिल जाएगा। सेकेंड वीक तक जो है दिसंबर की इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि CISF fire का जो एग्जाम था वह 26 सितंबर को आपका कंडक्ट कराया गया था और दोस्तों इसका रिजल्ट जो है 3 नवंबर को आपका रिलीज किया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को बता दें, यहाँ पे जो फायरमैन का आपका एग्जाम था इसमें एक महीना के अंदर यानी कि एक महीना 4 से 5 दिन के अंदर जो है आपका यहाँ पे रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया। तो दोस्तों इसी तरह से अगर आप सभी देखेंगे तो इसका भी रिजल्ट आपको दिसंबर के सेकेंड वीक तक जो है देखने को मिल जाएगा। अगर ज़्यादा लेट होता है तो थर्ड वीक तक जो है डेफिनेटली आपका आ जाएगा। तो आप सभी बिल्कुल तैयार रहिए, आपका रिजल्ट जो है दिसंबर मंथ में आ रहा है। तो कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।